Hello guys, welcome back to my channel, आप देखने हैं श्रीप्रगुरबस, मेरा नाम है रिखिल भारगफ दोस्तों, आज का व्लॉग जो फोकस है, वो प्रदान तक चूण के उपर फोकस है प्रदान तक चूण दोस्तों, एक ऐसा पाउडर फॉर्म है, यानि एक ऐसा कॉम्पोजिशन है पाउडर फॉर्म में, जो फीमेल बॉडी के लिए अम्रत के समान है यानि वो इतना अच्छा असर करता है आपके गरभाशे के उपर, यानि जो गरभाशे होता है महिलाओं में, उसको शुद्ध रखने में, उसको साफ सुत्रा रखने में काफी अच्छा काम करता है तो उसमें भी यह काफी अच्छा काम करता है, जिससे आपका जितना भी गायनिक प्रॉब्लम है, जितना भी आपको गायनिक किशूज है आपकी बॉडी में, वो सभी को क्योर रखने की शमता रखता है, आगे वलोग में आपको बताऊंगे, इसमें क्या-क्या डलता है, यान कि अमचूर निखाना है, नीबू नहीं खाना है, अचार नहीं खाना है, यह चीज़े नहीं खाना है, और खटाई अगर आपको लेना है, तो आप ध़ई के फोर्म में लीजिए, कर्ड ले सकते हैं, मठा आप जितना लेंगे, उतना अच्छा आपको फायदा करेगा, इन रेड कलर का आता है दोस्तों, और जिस से सुपारी पाग भी बनाया जाता है, यह चिकनी सुपारी है, फिर डलता है माजूफल, फिर सोना गेरू, यानि यह शुद्य गेरू आता है, गेरू जिसे हम लगाते हैं, और एक गेरू खाने वाला भी आता है, शोधित करके, वह पठानी लोट डलता है, और राड डलती है, ये सारी चीजों को समभाग लेना है, यानि एक्वल कॉंटिटी में आपको लेना है, इन सभी चीजों को और अच्छे से पीस के इसको बना के रख लीजे आप, जिससे आपका प्रदांदक चूट रेडी हो जाता है, और मिशिल मि आपके आप इसको सेवन करिये, सबेश शाम खाना खान के बाद, चावल के धोवन, यानि जो चावल आप जो पकाते हैं, उसका जो मान होता है, जिसे हम कहते है, चावल के मान के साथ आपको लेना है, इस चूण को, जिससे आपको काफी अच्छे रिजल मिलेंगे, इन डव सब्सकर तुमाचा खे सेठाए, इस आपके लिए बाद, इस चाहते हैं, खावल्य जो आपके ले अजिए, जिससे बाद, जो खेए तक लिएजुन को, अच्छे बाद, ऎवे दियो अगरिए, सुन नापके लिए, श्युन को, भाद, आपके लिए, बाद, आपके लिए, झाल झाल